हेलो एंड वेलकम बैक. अगर आप भी ev car लेने का प्लान कर रहे हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जब आप ये गाड़ी लेते हैं तो आपके घर में ev का जो चार्जिंग का जो सेटअप होता है वो किस तरह का होता है। आज आपको इस वीडियो के अंदर मैं पूरी डिटेल वो शेयर करने वाला हूँ। ev charging का जो सेटअप है वो पूरी तरह जो है टाटा के थ्रू इंस्टॉल और प्रोवाइड किया जाता है। आपका एक भी पैसा इसके अंदर नहीं लगता है। सबसे पहले क्या होता है कि जो मेन लाइट आपकी आ रही होती है वो डायरेक्टली एक बाहर जो एक एमसीबी होता है उसके अंदर जा रही होती है। ये भी टाटा की तरफ से प्रोवाइड किया जाता है। पूरा जो सेटअप देख रहे हैं जो कि अपने आप में काफ़ी प्रीमियम है, ये सब टाटा की तरफ से प्रोवाइड किया जाता है। यहाँ से फिर आपके पास जो ऑप्शन आता है ये आता है पूरा बॉक्स। ये भी एक तरह से दिखने में एक एमसीबी के जैसा ही दिखता है, जहाँ पे जो है पावर ऑन एंड ऑफ का ऑप्शन होता है और साइड में आप इसको प्लग कर सकते हैं अपनी जो ev का चार्जर है उसके साथ। जैसे आप इसको ऑन करते हैं, देखिए रेड लाइट वहाँ पे ब्लिंक हो रही होती है, तो इस तरह आपको ये देखने को मिलता है। जैसे देखिए मैंने वहाँ पे इसको जो है ऑन किया, डायरेक्टली यहाँ पे जो ग्रीन लाइट जो फर्स्ट ऑप्शन जो है वो वहाँ पे स्टार्ट हो गया। सेकंड ऑप्शन का मतलब है कि आपकी गाड़ी जो है चार्जिंग के लिए स्टार्ट है। इसका मतलब ये है कि आपकी गाड़ी चार्ज होना स्टार्ट हो चुकी है। और फोर्थ का मतलब है कि किसी तरह का कोई एरर आया हुआ है, उसकी वजह से आपकी गाड़ी चार्ज नहीं होगी। अब अगर मैं यहाँ पे बॉक्स की बात करूँ तो ये जो बॉक्स है ये आपको दिखने में काफ़ी नॉर्मल दिख सकता है, लेकिन ये पूरी तरह से काफ़ी इसको बोल सकते हैं एडवांस है, क्योंकि इसके अंदर क्या होता है कि जब भी किसी भी तरह के पावर का अप्स एंड डाउन वगैरह आते हैं तो वो सभी कुछ इसमें कंट्रोल होता है। साथ ही में आपको ऐप में भी वो सारी नोटिफिकेशन मिल जाती है। ये टाटा मोटर्स की तरफ से मिलता है और ये जिपट्रॉन जो ब्रांड है जो कि पूरा सॉफ्टवेयर सपोर्ट देती है उनकी तरफ से ये बॉक्स लगाया जाता है, जो कि काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का एक्चुअली है। अब अगर बात करूँ ये जो चार्जर की जो केबल है उसकी जो लंबाई है एक्चुअली वो है तीन मीटर की, जो कि अपने आप में काफ़ी डिसेंट है। अर्थिंग का जब आप सेटअप करते हैं तो ये एक ऐसी कॉस्ट है जो आपको बियर करनी पड़ती है, क्योंकि अर्थिंग के लिए तकरीबन दस फीट का आपको गड्ढा खोदना पड़ता है, उसके अंदर जो है कोयला और नमक वगैरह डालना पड़ता है, तब जाके अर्थिंग का पूरा जुगाड़ हो पाता है। यहाँ पे एक पाइप दे रखा है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि चार्ज नहीं होता है तो उस केस में इसमें जो है पानी डालना पड़ता है। डायरेक्टली ये जो केबल आप देख रहे हैं ये डायरेक्टली सेटअप में जो है लगी हुई है, जो कि इस बॉक्स के थ्रू कनेक्टेड है। अगर आप सोसाइटी वगैरह के अंदर रहते हैं तो आपका जो बाहर जो ट्रांसफार्मर वगैरह होता है वहाँ अर्थिंग का जुगाड़ हो रखा होता है, तो वो करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप गाँव वगैरह में रहते हैं तो आपको हर घर में या जहाँ भी आपको ये पूरा सेटअप लगाना है तो वहाँ आपको अर्थिंग जो है करना पड़ेगा। अब अगर बात करें चार्जिंग की तो डायरेक्टली आप चार्जिंग पोर्ट के अंदर कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए घरों के अंदर लगने वाला है तो आपको इस तरह का देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप बाहर से कहीं से इसको चार्ज करवाते हैं किसी ev स्टेशन से तो ये नीचे वाला जो आप देखिए पोर्ट मैंने ओपन किया है ये पूरा सेटअप एक्चुअली यूज़ होगा फास्ट चार्जिंग के लिए। घर के लिए जब करते हैं तो ऊपर जो आपको पार्ट दिख रहा है वही इस्तेमाल होगा, जिसको हम बोलते हैं स्लो चार्जिंग, जो कि सेवन या एट आवर के अंदर चार्ज होती है। वहीं पे फास्ट जो चार्ज है वो तकरीबन एक घंटे के अंदर आपको जो है पूरा चार्ज जो है देखने को वहाँ पे मिल जाता है।
एक बार अगर चार्जिंग स्टार्ट होगी तो यहाँ से देखिए आप डिस्कनेक्ट इसको नहीं कर पाएंगे, डायरेक्टली आपको अपनी कार के अंदर जाना है और यहाँ पे चार्जर डिस्कनेक्ट का जो ऑप्शन है ये वाला, ये जैसे ही आप प्रेस करते हैं इसके बाद ही आप अपना जो चार्जर है वो निकाल पाएंगे, अदरवाइज़ वो जो है पूरी तरह से लॉक हो जाएगा। चार्जिंग इंडिकेशन के बारे में आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। अभी अगर आप एग्जांपल के लिए देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं जो थर्ड ऑप्शन है वो ब्लिंक कर रहा है, इसका मतलब गाड़ी जो है कनेक्टेड है, प्लस में चार्ज हो रही है। जब ये ब्लिंक करना बंद कर देगा इसका मतलब ये फुल चार्ज हो चुकी है। सेम इन यही इन्फॉर्मेशन आप ऐप के अंदर भी देख सकते हैं। ये देखिए जो ऐप है इसके अंदर आप सारी डिटेल जो है एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि अभी यहाँ पे दिखा रहा है कि स्लो चार्जिंग है, 77% जो है चार्ज हो चुका है और अभी इसको फुल चार्ज होने में तकरीबन 2 घंटे एंड 45 मिनट लगेंगे। आप यहाँ पे जो है लिमिट भी सेट कर सकते हैं कि आपको कितना चार्ज करना है, लाइक 80% या 90%। उसके बाद ये ऑटो डिस्कनेक्ट हो जाएगा। एडिट के ऊपर जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ये जो है यहाँ पे स्क्रॉल करके आप 50 से लेके 100% कर सकते हैं, लेकिन रिकमेंडेड है कि आप इसको 100% ही रखें। और जैसे ही आपकी गाड़ी पूरी चार्ज हो जाती है, ऐप के थ्रू आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा कि अब आपकी गाड़ी जो है 100% चार्ज हो गई है और साथ ही में वो ऑटो डिस्कनेक्ट भी हो जाएगा। चार्जिंग का स्टेटस जानने के लिए या कितने परसेंट चार्ज हो चुकी है, ये सेम चीज़ आप गाड़ी के अंदर भी जो है चेक कर सकते हैं, जो कि काफ़ी ऑब्वियस है। इसका जो मेन डिस्प्ले है वहाँ पे सारी डिटेल आपको शो कर रहा होगा, लाइक 77% चार्ज हो चुकी है, 2 आवर एंड 30 मिनट और लगेंगे इसको फुल चार्ज होने में। साथ ही में जो गाड़ी की रेंज है लाइक 195 किलोमीटर अभी जो है मेरे केस में यहाँ पे दिखा रहा है। की अगर मोटे मोटे खर्चे की अगर बात करें तो टाटा की तरफ से पूरा इंस्टॉलेशन फ्री दिया जाता है, लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि जो अर्थिंग का होता है वो आपको खुद करना है अगर आपके केस में ज़रूरत पड़ती है तो, जिसको तकरीबन आपको 1000 से 1500 रुपये पड़ेगा। साथ ही में इसके साथ जो केबल जो कि आपकी मेन मीटर से या कहीं से आती है तो वो केबल 15 मीटर तक जो है कंपनी के द्वारा फ्री प्रोवाइड करवाई जाएगी और उसके बाद जो है इसके टू नाइन्टी रुपी पर मीटर जो है चार्ज करेंगे। आज के वीडियो में जो है सेटअप के रिगार्डिंग इतना ही। अगर आपके कोई और डाउट है तो वो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।